Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhashish. बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं सर आप कौन से लैपटॉप्स में ट्रेड करते हो या कौन से गैजेट्स यूज करते हो Trading के लिए स्पेशली। मैं आपको इन डिटेल्स में बताऊंगा क्योंकि मैं भी जब स्टार्टिंग करियर स्टार्ट किया था तो कुछ laptop थे, अभी कुछ laptop है। मैं आपको इन डिटेल्स में बताऊंगा तो आपको एक फेयर आइडिया होगा डिसीजन लेने के लिए, हाँ कौन सा laptop कब आपको जरूरत पड़ सकता है या फिर क्यों ये यूजफुल है या फिर मैं क्यों यूज कर रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना, तो बहुत सारे प्रोडक्ट है, आपको समझ में आएगा हाँ कौन सा laptop आपके लिए बेस्ट रहने वाला है इन टर्म्स ऑफ Trading. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा फेवरेट laptop, सबसे अच्छा laptop है डेल का, मैं आपको बताने वाला हूं। बहुत सारे लोग सोच रहे हो सर ये laptop में ऐसा खास क्या है। मैं आपको बताना चाहता हूं 13 या 14 के टाइम पे मैंने इसको परचेस किया था एंड that to की सेकंड हैंड मैंने परचेस किया था। एंड उस टाइम पे मेरे पास कॉलेज के टाइम पे जो laptop था एचपी का वो खराब हो गया था एंड ये 12 या 13,000 में मैंने परचेस किया था। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, देखिए महंगे गैजेट से आप ट्रेडर नहीं बनोगे, ये पॉइंट पहले आप लोग क्लियर कर लो। पहले आप लोगों को स्किल डेवलप करना पड़ेगा। जब जब आप पैसा कमाना स्टार्ट कर दोगे Trading करियर के अंदर, तब थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए आपको गैजेट्स की जरूरत पड़ेगी। लेकिन initially this is the most favourite laptop of mine कि नहीं एक साल या डेढ़ साल 14 एंड से लेकर 15 तक मैंने इसके अंदर ट्रेड किया है। अभी इसके अंदर चार्ज नहीं है, लेकिन बहुत ही अच्छा laptop. तो चलिए अभी हम लोग सेकंड laptop के ऊपर डिस्कशन करते हैं। इसको मैं शो ऑफ laptop बोलता हूँ, the reason क्योंकि price wise value for money मुझे ये नहीं लगता है और ये मैकबुक प्रो है। एंड डेफिनेटली जब आप पैसा कमाने लगते हो लगता है कि ना ये एप्पल का प्रोडक्ट यूज करना चाहिए। मेरे पास इसका फ़ोन भी है, मैं दिखाऊंगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी नहीं लगता है क्योंकि अगर इसका एक आप जब भी मैं क्लासेस लेता हूँ या फिर कुछ साइड में कुछ स्क्रीन लगाने का कोशिश करता हूँ, the gadget itself की जैसे थंडरबोल्ट 2 कुछ सी टाइप या HDMI port, पाँच छः हज़ार आपको एक्स्ट्रा स्पेंड करना पड़ता है। और मैं हमेशा ये मानता हूँ कि नहीं वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट होना चाहिए। नो डाउट बहुत ही अच्छा दिखता है, 14 इंच का है, मैकबुक प्रो है, बहुत ही अच्छा laptop है, बहुत ही अच्छा दिखता है, लेकिन मेरे Trading करियर के अंदर इतना ये ज़्यादा यूजफुल नहीं हुआ है और I think इसको हार्डली मैंने एक या दो बार यूज किया होगा, उसके बाद ये ऐसे ही पड़ा हुआ है। एंड बहुत सारे लोगों को एप्पल पसंद है नो डाउट, लेकिन मैं थोड़ा सा वैल्यू फॉर मनी मुझे ये नहीं लगता है। हाँ यूजेबिलिटी एंड, uh, उसका build quality and all everything बहुत फाइन है, लेकिन उसका जो एप्लीकेशन हो गया या फिर, uh, कनेक्टिविटी हो गया या फिर जो एनवायरनमेंट इकोसिस्टम हो गया, थोड़ा सा वो मुझे पसंद नहीं आया, मुझे थोड़ा सा वैल्यू फॉर मनी ये नहीं लगता। तो चलिए मैं आपको थर्ड laptop बताता हूँ। थर्ड laptop है थिंकपैड। ये मुझे याद है, ये बहुत क्रेज था मुझे क्योंकि कंपनी के जब मैं ये काम करता था 14 के टाइम पे, उस टाइम पे सभी मैनेजर को इसी laptop थिंकपैड के ऊपर ही दिया जाता था एंड लेनोवो का था। और इसको परचेस करने का रीजन था ये टच स्क्रीन है, तो जब भी मैं क्लासेस लेता हूँ बहुत ईजी टू यूज हो जाता है। जब भी कोई प्रेजेंटेशन के ऊपर लिखना रहता है तो ये बहुत ईजी हो जाता है मेरे लिए, इसके लिए मैंने इसको परचेस किया था। और थिंकपैड का ये laptop है लेनोवो का, बहुत सारे लोग इसको यूज करते हैं। And the best part is like ये पूरा रोटेट भी हो जाता है, तो आपको कभी भी अगर यूज करना है एज ए टैबलेट टाइप ये यूज हो जाता है। लेकिन ये मैंने बहुत टाइम तक यूज किया, लेकिन इसके बाद जो laptop आने वाला है it's a most favourite, मैं ऑलमोस्ट 8-9 महीने से उसको यूज कर रहा हूँ, तो उसको मैं दिखाने वाला हूँ। Wait for a second. Next laptop है एसुस के ऊपर, बहुत ही अच्छा मुझे ये लगता है क्योंकि एज ए ट्रेडर मुझे दो स्क्रीन के ऊपर ट्रेड करना पसंद है।
लास्ट सारे laptop सिंगल स्क्रीन होते थे, मुझे उसके साथ एक आईपैड रखना पड़ता था। अगर आप लोग देखोगे सिमिलर काइंड ऑफ मैं आईपैड लेके जाता था, लेकिन यहाँ पे इशू ये आता था जब भी ट्रैवल में करता था बहुत थोड़ा सा ये दो तीन चीज़ें कैरी करना ईजी नहीं होता था। एंड ये मैंने आई थिंक अहमदाबाद में गया हुआ था एक फ्रेंड के पास, तो उन्होंने यूज करते थे एक laptop, तो मैंने देखा उसी डेट पे ही मुझे ये पसंद आ गया क्योंकि छोटा सा स्क्रीन यहाँ पे आता है। अगर आप लोग एग्जैक्टली यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे एक छोटा सा स्क्रीन आता है, देयर इज ए स्क्रीन, यहाँ पे एक स्क्रीन है और ऊपर पे भी एक स्क्रीन है। इसका बहुत सारे मॉडल रहते हैं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसको एसुस जेनबुक भी बोला जाता है, डुअल स्क्रीन आप बोल सकते हो। तो इसमें क्या होता है, छोटे स्क्रीन के अंदर भी आप सेम काम कर सकते हो जो टॉप स्क्रीन के ऊपर है। ये एग्जैक्टली अगर इसका मैं प्राइस बोलूं, मॉडल नंबर तो मुझे याद नहीं है, लेकिन टू लाख टेन के आसपास कुछ इसको मैंने परचेज किया था। बहुत कॉस्टली laptop था मेरे लिए, लेकिन इसको मैं जानबूझ के खरीदा था क्योंकि मेरा एडिटिंग हो गया या फिर Trading हो गया, टच स्क्रीन है, तो मेरा सारा चीजें रिक्वायरमेंट इस सिंगल laptop से ही पूरा हो जाता था। डुअल स्क्रीन हो गया, टच स्क्रीन आपको कुछ सिखाना हुआ, जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ इसी के साथ ही वीडियो बनाता हूँ, which is the best part. And फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, आपको ये सारे चीजें ट्रेडर बनने से पहले जरूरत नहीं है। पैसा या फिर गैजेट्स आप तभी यूटिलाइज करोगे जब आप ट्रेडर बन जाओगे या धीरे-धीरे ट्रेडर बन रहे होंगे, तभी ये सारी चीजें आपको यूजफुल रहेगी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए। लेकिन इनिशियली जैसे मैंने बोला दस हजार के laptop से भी पैसा मिल सकता है, यू नीड ए स्किल, और फॉर दैट आपको गैजेट से स्किल नहीं मिलेगा, मार्केट के साथ टाइम स्पेंड। बस बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कौन सा laptop आप यूज करते हो, तो इसी के लिए मैं आपको इन डिटेल्स में बना रहा हूँ, सो that कि नहीं अगर आपके पास सही अमाउंट है, आप अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो laptop के ऊपर या गैजेट्स के ऊपर इनिशियली Trading करने के लिए, तो ये सारी चीजें आप कंसिडर कर सकते हो। स्टिल मैं बोल रहा हूँ ये बहुत प्राइसियर laptop है, कोई जरूरत नहीं है। अगर आप लोग देखोगे और एक laptop है रिसेंटली हम लोगों ने परचेस किया था, ये 14 इंच का है, 1.6, इसका वेट बहुत ज्यादा है, 3 किलो के ऊपर ही होगा, लेकिन इसका वेट 1.6 है, बहुत ही अच्छा है। और एक एडवांटेज इसका भी ये है, ये भी टच स्क्रीन है, छोटा laptop है, प्लस यहाँ पे आपको डुअल स्क्रीन भी मिल जाएगा अगर आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। laptop का अभी रिसेंटली मैंने परचेस किया है दो laptop, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, आप लोग खरीद सकते हो। एंड वन मोर पॉइंट, ये टच स्क्रीन भी है एंड कुछ फीचर्स भी है। और ये laptop पर्सनली 14 इंच का 99,000 के आसपास था, लेकिन 60 टू 70,000 के आसपास भी डुअल स्क्रीन laptop एसएस के अंदर मिल जाता है। आप लोग उसको कंसिडर कर सकते हो इनिशियल टाइम में, क्योंकि आप लोगों को टच स्क्रीन का जरूरत नहीं है, डुअल स्क्रीन चाहिए, बस परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए, और एसएस बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है। एंड इसका बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है, ये 10 आवर प्लस बैटरी बैकअप इसका देता है। पर्सनली ये laptop का, इसका इतना बैटरी बैकअप नहीं है, दो इट्स ए प्राइसियर laptop, लेकिन इसका इतना बैटरी बैकअप अच्छा नहीं है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया ये दो laptop टच स्क्रीन है, तो उसके साथ एक पेन आता है, लेकिन इसमें एक डिसएडवांटेज ये है, लेनोवो के अंदर वो इनसाइड रह जाता है laptop के अंदर, लेकिन इसको आपको कैरी करके ले जाना पड़ता है। मैं बहुत बार भूल जाता हूँ जब भी मैं आउटसाइड शूट करता हूँ आप लोगों के लिए ट्रैवलिंग के टाइम पे, बनाता हूँ वीडियो, तो ये पेन बहुत यूजफुल रहता है। तो मेक श्योर वो एक पॉइंट आप लोग ध्यान में रख लो। और ये दो laptop मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट है एंड ये मेरा प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ा चुके हैं, क्योंकि दो स्क्रीन में ट्रेड करना बहुत ईजी हो जाता है। तो अभी थोड़ा सा मैं आपको फ़ोन्स के ऊपर आइडिया देता हूँ किस तरीके से आप कौन से फ़ोन आप लोगों के लिए Trading करियर के अंदर यूजफुल हो सकते हैं। तो चलिए अभी थोड़ा सा फ़ोन के ऊपर मैं बता देता हूँ कौन सा फ़ोन मुझे सबसे ज़्यादा यूजफुल लगता है। पहले मैं आपको बताता हूँ, ये एप्पल, जैसे मैंने पहले laptop के वीडियो में बताया था, वैल्यू फॉर मनी मुझे ये नहीं लगता है, लेकिन आज जितने लोग इंस्टाग्राम में फोटो ज़्यादा उठाते हैं, क्योंकि आ, मैं एज ए ट्रेडर वीडियो बनाना पसंद करता हूँ एंड सेकंड थिंग बहुत कम ही फोटो उठाता हूँ, तो मेरे लिए यूजफुल नहीं होता है। एंड बहुत बग्गी एप्लीकेशन रहते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन मैंने तीन से चार महीने इसके यूज किया है, बहुत ज़्यादा बग्गी एप्लीकेशन रहते हैं, बहुत ज़्यादा क्रैशेस होते हैं। लेकिन हाँ, एनवायरनमेंट अच्छा है, इसका फोटो क्वालिटी अच्छा है, एक अच्छा रिच फील देता है, लेकिन to be very frank useful नहीं है एज ए ट्रेडर, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे विंडोज़ हो गया या फिर एंड्रॉयड के एप्लीकेशन मतलब फ़ोन्स हो गए बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि उसके अंदर एप्लीकेशन हो गया या फिर एनहांसमेंट हो गया, बहुत सारे न्यू प्रोडक्ट हो गया, जैसे यहाँ पे ट्रू कॉलर भी कभी कभी काम नहीं करता है, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज मुझे लगता है, तो मैं आपको रिकमेंड ही नहीं करूँगा। अगर बस आप शो ऑफ के लिए यूज कर रहे हो that's fine. And second thing, जितने लोग एप्पल यूज करते हैं still it's a very good product, बस मुझे ये पसंद नहीं है एज ए ट्रेडर, मैं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ, तो आप लोग उसको कंसिडर करना ना करना आपके ऊपर है। सेकंड है, ये सैमसंग का फोन है, बहुत ही अच्छा है, क्योंकि पहले मुझे बड़ा स्क्रीन चाहिए होता है ट्रेड करने के लिए। और एक पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, Trading फोन में मैं प्रीफर नहीं करता हूँ, मैं मेरा ट्रेड मैनेज कर लेता हूँ फोन से, लेकिन कभी एग्जीक्यूट प्रीफर नहीं करता। एग्जीक्यूट के लिए मुझे मेरा laptop चाहिए, नहीं तो फिर मेरा जो मेन डेस्क स्क्रीन है वो मुझे चाहिए। तो बस मैं कभी कभी अगर ट्रैवल करना हुआ, कहीं पे स्टॉप लॉस अलर्ट लगा के रखा रहता हूँ, तो मैं सैमसंग प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि ये प्रोडक्ट इसके साथ आपको एक पेन भी मिल जाता है जो बहुत यूजफुल रहता है। एंड ये नोट ट्वेंटी अल्ट्रा है, लास्ट ईयर मैंने परचेस किया था, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। लेकिन जो मैं नेक्स्ट प्रोडक्ट दिखाने वाला हूँ वो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग है, सैमसंग का ही प्रोडक्ट है, लेकिन बहुत प्राइसियर साइड में है, लेकिन ट्रेडर्स के लिए बहुत ही ज्यादा ये यूजफुल होने वाला है, क्योंकि ये आपको सिंगल स्क्रीन मिल जाता है। पहले ये अगर फोल्ड खोलोगे तो यहाँ पे आपको स्क्रीन मिल जाएगा, यूजफुल मेरा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट काम यहाँ पे हो जाता है। लेकिन जब भी मैं ट्रेड करना स्टार्ट करता हूँ तो ये फिर एक बड़ा स्क्रीन में टैबलेट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको आप इजीली पोर्टेबल तरीके से यूज कर सकते हो। और एक पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, ये अभी सेकंड या थर्ड इटरेशन है, सैमसंग जेड फोल्ड थ्री करके है, तो डेफिनेटली थोड़ा प्राइसियर साइड में है। कोई कंपटीटर अगर इसका फोन निकालता है, कुछ इस तरीके से फोल्ड वाला फोन निकालता है, तो फिर आप डेफिनेटली उसको कंसिडर करना, क्योंकि still it's not a value for money. लेकिन हाँ, मुझे प्रोडक्टिविटी में थोड़ा सा वैल्यू एडेड लगता है, उसके लिए मैंने इसको परचेस किया था। तो डोंट वरी, आने वाले टाइम में मेरे पास बहुत सारे गैजेट्स हैं, मैं कुछ गिव अवे भी करूंगा, हिट द लाइक बटन. लेकिन मुझे थोड़ा सा कुछ सिस्टमेटिक वे में प्लान करने दो, सो दैट कि नहीं मैं एलिजिबल पर्सन को पिक कर पाऊं, ना कि रैंडम पर्सन को। जितने लोग एलिजिबल है, जितने लोग सीखना चाहते हैं, तो ये जो मैं यूज नहीं करता हूँ गैजेट्स अभी, तो आने वाले टाइम में मैं उसको गिव अवे कर पाऊंगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा, वेट कीजिए, आने वाले टाइम में इसके ऊपर मैं अपडेट करूंगा। मैं इसको कैमरा के लिए एंड ऑल उसके लिए प्रीफर नहीं करता हूं, जस्ट बिकॉज एक बड़ा स्क्रीन है एंड बहुत अच्छे तरीके से चार्ट दिखते हैं, इजी टू यूज है। एंड डेस्कटॉप साइड, जैसे आप मोबाइल में यूज करते हो उसको अगर डेस्कटॉप साइड में कन्वर्ट करोगे तो भी Trading व्यू हो गया या फिर चार्ट रीलोड हो गया, ये बहुत ईजी से होता है, उसके लिए मैं ये यूज करता हूँ। आई होप आपको एक फेयर आइडिया हो गया होगा किस तरीके से मैं कौन सा कौन सा प्रोडक्ट यूज करता हूँ एंड आने वाले टाइम में अगर मैं कुछ अपडेट करता हूँ जो कि मेरे प्रोडक्टिविटी से यूज होगा, सो that आप लोग ज्यादा पैसा स्पेंड ना करो। ये सारे गैजेट खरीदने के बाद मुझे समझ में आया कि नहीं दिस द बेस्ट. चार पांच laptop खरीदने के बाद मुझे समझ में आया कि नहीं जो एसुस का डुअल स्क्रीन है वो मेरा नीड पूरा कर रहा है Trading करियर के अंदर। तो आप अननेसेसरी ये जैसे एप्पल हो गया, मेरे लिए ये पसंद नहीं है क्योंकि मुझे वैल्यू फॉर मनी नहीं लगता कभी भी। प्राइस बहुत ज़्यादा है, लुक अच्छा है, कैमरा अच्छा है, लेकिन यूज करने में Trading करियर के अंदर ज़्यादा मुझे हेल्पफुल नहीं लगता। वन मोर टाइम मैं बताना चाहूँगा, स्किल से ट्रेडर बनते हैं और गैजेट से ट्रेडर नहीं बनते, तो ये पॉइंट नोट करके रख लेना। पहले ध्यान में रखना चाहिए, पाँच हज़ार दस हज़ार फोन laptop से भी पैसा बन सकता है। पहले स्किल डेवलप करने के लिए मार्केट के साथ टाइम स्पेंड करो। ये सारी चीज़ें आने वाले टाइम में आपको थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए यूजफुल हो जाएंगी। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो like and share friends, thank you.